क्रित्रिम गर्भाधान या AI वह विदी है जिसमें सांडों से शुक्रवाणूं को एकत्रित करके उन्हें मादा के जननांगों में गर्मी के उचित समय पर AI गन की मदद से जमा कर दिया जाता है आवशक उपकरन, सीमन स्ट्रॉ, क्रायो कैन, AI गन, शीट, थौइंग ट्रे, वाटर बाथ, थर्मस, थर्मामीटर, टिशू पेपर, फोर सेप्स, स्ट्रॉ कटर या कैंची, एपरन, दस्ताने, गंबू, AI की प्रक्रिया वाटर बाथ में रखे गरम पानी के तापमान की जांच की जानी चाहिए और थौइंग से पहले पानी का तापमान 37 डिग्री सेलसियस होना चाहिए पानी को थर्मस में लेना चाहिए ताकि तापमान को पूरी प्रक्रिया में बनाया रखा जा सके Cryo Can से Straw निकालने के दोरान शुक्रानूओं को गर्मी की वज़ा से चोटिल होने से रोकने के लिए कैनिस्टर को ठंड रेखा या Frost Line से उपर नहीं उठाया जाना चाहिए हाथों को Sheet Dunch या Frost Bite से रोकने के लिए Forceps की मदद से Cryo Can से सीमन Straw को निकाला जाना चाहिए Straw को निकालने के बाद Cryo Can को ठीक से बंद करना चाहिए Straw को 40-45 सेकंड के लिए 37 डिग्री सेल्सिस के तापमान वाले गरम पानी में थो या वीरे को पिगलाना चाहिए AI के लिए इस्तिमाल की गई गई गन साफ और निश्फल होनी चाहिए टिशू पेपर की मदद से Straw को ठीक से पोंचना चाहिए पोंचने के बाद इसे AI गन में लोड किया जाना चाहिए Straw को प्रियोगशाला सील या लैबोरेटरी सील वाले छोर से Straw कटर या तेज कैंची से 90 डिग्री के कोंड पर काटा जाना चाहिए शीत को नीचे से पकड़ कर पैकेट के बाहर निकाला जाना चाहिए और गन पर रखकर ओर इंक का उपयोग करके इसे बंद कर दिया जाना चाहिए दस्ताने पहनने के बाद हाथ को धीरे से मलाशय में डाल दिया जाना चाहिए और गोबर को निकाल कर मलाशय को साफ किया जाना चाहिए योनी द्वार को पानी से धोकर टिशु पेपर की मदद से साफ किया जाना चाहिए किसान की मदद से योनी द्वार को फैलाना चाहिए और मूत्र मार्ग में प्रवेश से बचाने के लिए 30 डिग्री कोन पर AI गंद डालनी चाहिए ताकि गन फॉर्निक्स तक पहुंच जाए गर्भाश्य ग्रीवा को मलाश्य के माध्यम से मजबूती से पकड़ना चाहिए और गन को योनी से गर्भाश्य ग्रीवा तक पारित करना चाहिए ताकि गन गर्भाश्य ग्रीवा के आंतरिक छेत तक पहुंच जाए फिर गन के पिस्टन को धीरे धीरे दबाएं ताकि वीर्य गर्भाश्य में जमा किया जा सके वीर्य को जमा करने के बाद गन को धीरे से ग्रीवा से निकाला जाना चाहिए AI के बारे में जानकारी नियमित रूप से रजिस्टर में दर्ज की जानी चाहिए महत्वपूर्ण सुझाव एक सफल AI के लिए उचित गर्मी का पता लगाना बहुत आवशक है AI के बाद पशु को पर्याप्त आराम दिया जाना चाहिए AI के बाद नियमित अंतराल पर पशु की निगरानी की जानी चाहिए 21 दिनों के बाद विशेश रूप से किसी भी प्रकार के गर्मी के लक्षणों के लिए पशु की जाच होनी चाहिए यदि कोई असामाने लक्षण दिखाई दें तो उचित समय पर उपचार किया जाना चाहिए एक सफल कृत्रिम गर्बाधान एक बड़ा बदलाव कर सकता है